Hello everyone, this is Manmohan Tiwari और channel financialpandit। एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन Mutual fund और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, लाइक करो, शेयर करना ना भूलो। आज हम क्या डिस्कशन करेंगे, देखो इक्विटी में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है, चाहे आपका Mutual fund में इन्वेस्टमेंट हो या डायरेक्टली स्टॉक में पैसा लगा रखे हो, आपको लगातार नुकसान ही देखने को मिल रहा है। तो बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो क्वेरी जनरेट कर रहे हैं। यहाँ पे दो से तीन क्वेरी है। सबसे फर्स्ट उनका क्वेरी है कि क्या मैं अभी SIP को रोक दूं, जो इतना गिरावट है, बहुत बड़े-बड़े बहुत अच्छे फंड में काफ़ी ज़्यादा नुकसान चल रहा है, क्या मैं SIP को रोक दूं, इसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरा जो क्वेरी है कि न्यू इन्वेस्टर कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इस गिरते हुए मार्केट में किस स्ट्रैटेजी के साथ उनको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, हम इस पे भी बात करेंगे। इस क्वेरी का भी मैं यहाँ पे सोल्यूशन दूंगा। थर्ड, जो इन्वेस्टर यहाँ पे लमसम करना चाहते हैं इन्वेस्टमेंट के तौर पे, वो यहाँ पे क्या स्ट्रैटेजी अपना सकते हैं, हम इस पे भी बात करेंगे। तो ये तीन क्वेरी है, इस तीन क्वेरी पे हम बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले portfolio design, portfolio review, retirement planning, investment planning, financial planning को लेके अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और उस डिटेल के बेसिस पे आप व्हाट्सअप नंबर के थ्रू मेरे साथ जुड़ सकते हो। चलिए अब हम बात करते हैं। सबसे फर्स्ट जो इन्वेस्टर के माइंड में ये क्वेरी आता है कि इस गिरते हुए मार्केट में क्या SIP स्टॉप कर दे, क्योंकि जहां भी इन्वेस्टमेंट हो रहा है उसमें गिरावट ही देखने को मिल रहा है, गिरावट ही देखने को मिल रहा है। मार्केट अगर सेंसेक्स की बात करें, बासठ हजार से लगातार गिरता ही जा रहा है और वाकई में अगर देखा जाए तो यहाँ पे कुल मिला के दस परसेंट के ऊपर गिरावट देखने को मिल चुका है। मैंने बहुत ऐसे इन्वेस्टर को पर्सनल लेवल पे टेक्स्ट के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू मैंने समझाया है। मैं इस वीडियो के द्वारा इन्वेस्टर को बताना चाहता हूं कि आप अपने SIP को मत रोकना, SIP को स्टॉप नहीं करना। यही सही समय है कि आपको यहाँ पे ज़्यादा सस्ता एनएवी मिलेगा और सस्ता एनएवी होने के चलते जहां आपका पाँच सौ रुपये में दस यूनिट मिलता था, आज आपको बारह और पंद्रह यूनिट मिलेगा और उसका आपको कंपाउंडिंग लंबे समय में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाना चाहता हूं, जो इन्वेस्टर दस हज़ार का SIP लगातार कर रहे हैं, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से ये डाटा है, और अगर देखा जाए अब तक अगर इन्वेस्टमेंट वैल्यू देखें तो दो लाख अस्सी हज़ार का इन्वेस्टमेंट कर दिया गया है। तो टोटल जो यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा आज के डेट में अगर आप सेल करते हो तो sixty seven thousand eight hundred thirty rupees के करीब में। अगर इन्वेस्टर लगातार SIP कर रहा है, दस हज़ार का SIP है दो हज़ार उन्नीस दिसंबर से, तो आज तक का जो प्रॉफिट देखने को मिलेगा वो सिक्सटी सेवन थाउजेंड के करीब में देखने को मिलेगा। दूसरी तरह अगर एक मैं एग्जांपल लूँ, एक ऐसा इन्वेस्टर है जो 2019 दिसंबर से एसआईपी तो स्टार्ट करता है, लेकिन फरवरी में गिरावट देखने को मिलता है और फरवरी में एसआईपी को स्टॉप कर देता है। ऐसे में सिर्फ तीन महीने उधर एसआईपी करता है और तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट होता है और आज तक अगर उस पैसे को रखें तो उसका वैल्यू हमें देखने को मिलेगा 43,869 के करीब में। प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे तेरह हज़ार के ऊपर का प्रॉफिट देखने को मिला। और फिर जब मई में मार्केट रिकवर करना स्टार्ट करता है तो फिर से एसआईपी स्टार्ट इन्वेस्टर कर देता है, जिससे आप देख सकते हो फिर मई से एसआईपी स्टार्ट हुआ। अब तक अगर हम कैलकुलेशन करें दो लाख तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट और अभी तक अगर आज तक का वैल्यू देखें टू लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड के करीब में देखने को मिला। यहाँ प्रॉफिट जो है थर्टी नाइन थाउजेंड के करीब में है। अगर इन दोनों को ऐड करूँ तो जो टोटल प्रॉफिट देखने को मिलता है वो तिरपन हज़ार दो सौ ग्यारह का देखने को मिलता है। जबकि एक इन्वेस्टर जिसने कभी भी एसआईपी स्टॉप नहीं किया उसका जो प्रॉफिट देखने को मिल रहा है सिक्सटी सेवन थाउजेंड के करीब में देखने को मिल रहा है। तो अगर आप एसआईपी स्टॉप करते हो तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, जैसे कि आप दूसरे एग्जाम्पल में देख सकते हो। फर्स्ट एग्जाम्पल में इन्वेस्टर ने एसआईपी नहीं स्टॉप किया तो प्रॉफिट ज़्यादा है, सिक्सटी सेवन थाउजेंड के करीब में है। जिस इन्वेस्टर ने यहाँ पे एसआईपी स्टॉप कर दिया, जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता था, वो अपॉर्चुनिटी उस स्कोप को मिस किया इन्वेस्टर ने और यहाँ पे प्रॉफिट सिर्फ फिफ्टी थ्री थाउजेंड का देखने को मिला। तो इसीलिए आपको एसआईपी स्टॉप नहीं करना है, अपने एसआईपी को कंटिन्यू रखना है। यही सही समय है, यहाँ पे इन्वेस्टेड रहोगे तो लंबे समय में आपको काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिलेगा। चलो इस क्वेरी का तो आपको सोल्यूशन मिल गया। अब दूसरे क्वेरी पे हम जाते हैं। दूसरा क्वेरी है कि अब न्यू इन्वेस्टर यहाँ पे क्या करें। देखो अगर आप फर्स्ट टाइम Mutual fund में इन्वेस्ट करने जा रहे हो तो मैं आपको एक आइडिया दूंगा। आप कोशिश करो कि 40 से 50% का हिस्सेदारी आप एसआईपी के तौर पे इन्वेस्ट स्टार्ट करो। और वैसे भी आपको अगर कुछ भी नॉलेज नहीं है तो इंडेक्स फंड के साथ चलो। 40% का आपका जो हिस्सेदारी है उसको एसआईपी के तौर पे इन्वेस्टमेंट करना है और जो 60% का हिस्सेदारी है, इट मीन्स जो 60% आपका पैसा बच रहा है उस पैसे को आप दो पार्ट में डिवाइड कर दो, 30% और 30%। जब मार्केट रिकवर करना स्टार्ट करे, जब स्टेबिलिटी मार्केट में आपको देखने को मिले तो दो पार्ट में आपको 30% 30% का इन्वेस्टमेंट करना है। ऐसे न्यू इन्वेस्टर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखो अगर आपको एसआईपी करना है तो आप तो अभी चालू हो सकते हो, अभी से स्टार्ट कर दो, आपको कभी स्टॉप नहीं करना है। बस आप एक डिसिप्लिन मेंटेन करना है और हर महीने को एक पर्टिकुलर डेट को आपको एसआईपी को कंटिन्यू रखना है। लेकिन अगर आपके पास कुछ लमसम अमाउंट है तो फर्स्ट जो 40% का अमाउंट है उसको आप एसआईपी के तौर पे इन्वेस्टमेंट करो। रिमेनिंग 60% है उसको दो पार्ट में डिवाइड करके 30% और 30% करके आप जब मार्केट स्टेबल हो जाए, जब मार्केट रिकवर करने लगे तो आप वो 60% का इन्वेस्टमेंट करो दो पार्ट में। अब लमसम जो इन्वेस्टर करना चाहते हैं उनको यहाँ पे क्या स्ट्रैटेजी यूज करना चाहिए।
मैंने इन्वेस्टर को बताया है पहले ही कि देखो आपको एक बार में बहुत बड़ा लमसम अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करना है, एक सोट में यहाँ पे पूरा पैसा नहीं लगाना है। और अगर आप Mutual fund पे फोकस ही कर रहे हो तो देखो आपको लंबे समय के लिए लमसम इन्वेस्टमेंट करना है, तो यहाँ पे आप ये कर सकते हो कि मिड कैप और स्मॉल कैप के Mutual fund को फोकस करो। मैं जानता हूँ उसमें गिरावट ज़्यादा होता है, लेकिन ऐसे Mutual fund में लंबे समय में आपको ज़्यादा मुनाफा देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर आप हाई रिस्क ले सकते हो तभी मिड कैप और स्मॉल कैप के Mutual fund को फोकस करो। अगर हाई रिस्क नहीं ले सकते हो तो एग्जैक्टली ये कैटेगरी आपके लिए नहीं बना हुआ है। हाँ, अगर आप कम रिस्क लेके चलना चाहते हो तो large and mid cap mutual fund को फोकस कर सकते हो। इस कैटेगरी पे आप ज़्यादा डिपेंड रह सकते हो। वो भी आपको लार्ज कैप का परसेंटेज ज़्यादा रखना है और मिड कैप का परसेंटेज कम रखना है। तो ऐसे स्ट्रैटेजी के साथ आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आपको क्या ध्यान रखना है, एक बार में पूरा पैसा नहीं लगाना है। ज़्यादा रिस्क ले सकते हो तो मिड कैप और स्मॉल कैप के Mutual fund पे फोकस करना है। कम रिस्क ले सकते हो तो लार्ज एंड मिड कैप के Mutual fund पे फोकस करना है। अगर हर कैप का अगर टेस्ट चाहते हो तो मल्टी कैप और फ्लेक्सी कैप का यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो, ये आपके लिए सही रहेगा। लेकिन आपको एक सोट में पूरा पैसा नहीं लगाना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये तीन पॉइंट क्लियर हो गया कि आपको SIP स्टॉप करना है कि नहीं करना है, जो न्यू इन्वेस्टर है वो कैसे पार्टिसिपेट करते हैं, जो इन्वेस्टर को लमसम करना है वो कैसे यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखो इक्विटी में गिरावट है, Mutual fund में गिरावट है, लेकिन हमें स्ट्रैटेजी बना के चलना है। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई क्वेरी हो भेजिए कमेंट बॉक्स में, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।